परम सनमान योग साहिब शरी गुरू गरंत साहीब सचे पाथशाहा महराज जी दी पावन पवितर खजूरी अंदर वैसाखी पुर्वनू समर्पत विशेश दिवाना दी आप जी खाजरी पार रखेखो पाई हर प्रीत सिंग जी सत्गुरां दे अम्रत बचन कीरतन सर्वन करा रहे सन आओ जो विचार अपन इत्थी प्रारंब कीती है उस लड़ीनों आप जी दे सान्मुख अगे बिंती कर सकां आप जितने सत्गुरां दी चर्ण शर्ण विच सोबाए मान हो जहां अपने करांच बैठे सर्वन कर रहे हो एकागरता और असीस बख्षो एदो लफज में ताँ वरतना हुना असी जबान दी चुपनों इकागरता कहिने है उन्ज गुरुगरं सहीव दी बानी ने जबान दी चुपनों अनर्जी सेव करन्दा साधनता दसे है इकागरता है मान दी चुप हो जाना सिर्व जबान दी चुपनाल जे मोनी हो जाए ते साथगुरा ने पहली पौडी वेची कह देता चुपई चुपना हो वई इते याद रखेओ लफज एक चुपई है एक चुपई है पर दोना दे अर्थ वकरे वकरे पहले चुपई दा अर्थे जबान दी चुपना हल ते दूसरा शबद जड़ा चुपना हो वई एदा अर्थे मान नहीं चुपकारदा क्योंके लफज एक वी है चुपई चुपना हो वई जे लाए रहा लिवतार कोई भी बुलारा बोले संगत विच उदे सबंदी अपां पॉजितिव अपरोच लेके ख्याल पैदा करांगे सच मुच उदो पूर्न इकागरता बंदी है आप जितने सत्गुरांदी चर्न शर्न वी जाक का रांच बैठे हो गुरु बख्शी फते सविकार करो और अद्ब सैथ उचारन करो जी वाख गुरु जी का खालशा वाख गुरु जी की फत है मैं कुछ मिन्ट आज तक आपां की बोले हां सिर्फ एक पंची चाथ है मेरे मांसी इस वरे हाला मैं ओ गाल शुरू नहीं कर सक्या जिननी इते हो जाएगी ठीक है बाकी जिते अगे विचार करांगा उत्थ उस लड़ी नू जारी रखांगे मंसी जो पाईस है पाई नांदलाल हजूर दे अत दे नेड़ देने ते हजूर सहिब तक नाल तुर देया उनने जो फार्सी विचता है कालों मैं अर्ज करांगा उनना दिया रचनामा बारे ते एवी साच है पाईस है पाई नांदलाल सहिव जी तो बाद सिखां विच कोई भी इनने उच्चे सुर्ट दा मालक परशियन दा विदवाद पैदा नहीं हो सके जो पाईस है पाई नांदलाल ते बख्श सी उनने रहत नामा लिखिया तनखा नामा लिखिया ते जड़ा तुसी रोज दो तुकां पढ़ दियो और दास्तो बाद राज करेगा खालसा आकी रहे ना कोई याद रखियो पाई नांदलाल सहीब जी दिया तुकां ने उनने लिखिया आखा है माराई दे वेले दे लिखता है उस खालसा शबसबंदी ताम अंचाया क्योंके जिड़े सिदान तक हमले खुंदे या मेरी फिर बिंती है फिजीकल हमले वास्ते इकाट हो सकता है बोल बुलारा हो सकता है सिदान तक जिड़े बरीक हमले खुंदे या सिखी ते उन्हों समझन वास्ते बरीकी ही होनी चाहिए दी है उस विच मेरी बिंती सी के गुरु नानक सैब फिर अरज कहे गुरु गरंत सैब ते खाल से नू वक्वा करके वियाख्यानी करने के शिरी गुरु गरंत सैब दी बाणी दरासल मूल शरोत शब्द वरता जहां खाल से दे जड़ी शुरु आते जड़ा ने सच एवे गुरु गरंत सैब दी बाणी कहे उस विच आपन जिदे शब्द खुनता के विचारे ने संत शब्दी विचार कीती ब्रह्म ग्यानी शब्दी विचार कीती साद लफज दी विचार कीती ते काल दपैरदे दिवान तो जो मैं शुरुवाद कीती ओ आपा कीती है सेख दी मैं आपनू कल बिंती कीती सी के शिरी गुरु ग्रंत सहेब दी भानीच सेख शब्द गुरु नानक सहेब ने बरते है गुरु अमर्दास जी ने बरते है हालांके जितनी बानिक है ओ जिते सानु अउगणा तो रोक रहा गुणावल प्रेय रहा असच ओ साधे जीवन दी रैत दी अरंबता है जिमें असी एक पाठ रोज करने है ऐसा कम मूले ना कीच जित अंत पच्छो ता ये इस जिन्दगी दे करम ना सबंद देखे जदोसी आसा की वार्चे पढ़ने है ऐसी कलाना खेड़ी है जित दरगा गया हारी है एक ही है साधे जीवन दी रैत देखे जदोसी सुखमनी सेवच पढ़ने है के सर्ब तरम में सरेश्ट तरम अगे है हरको नाम जाप फिर गलते आनना सुने हूँ जे सिर्फ नाम जाप है पखंडी वी मूतो राम राम कह सकता है परपंच करन वाला भी वैगरू वैगरू कह सकता है मेरी बिंती उते अगला लफज रैत है ओ कहा है हरको नाम जाप निर्मल करम के विल जापने अंदर करम ही हो वे इस हारियां गल्ला जदो आप आप साथ गुरू दी बानी दा बयास करा हैं कि सब कुछ साथ गुरू बक्ष दे कल मैं आप जिनों अर्ज की ती ती सिख बारे आप आप जेड़ा शब्द कल सलोक ले आसे मैं उसे तो शुरुवात कर लगां गुरू रामदास महराजी दा ओ सलोक सेख ली तर्तीब वार पहली रैत कह सेख दी जो लिखी गए मैं तर्तीब वार कह रहे हैं ओ भी सिर्फ स्पिर्चुल है सारी उच बार मुकी करमादा कोई जिकर नी सिर्फ नाम दी गल्ग है उस विच सत्गुरा ने फर्माया गुर सत्गुर का जो सिख अखा है सो पलके उठर नाम ते आवै उद्म करे पलके पर बाती इसनान करे अम्रत सर नावै यर्था पकल कर चुके है उपदेश गुरु खर हर जप जाप है सब किल्विक पाप दोख लए जावै फिर चड़ा दिवस गुर्बानी गावै बेहंदियां पर एथे नहीं क्या कि में बेहंदा उठना बेहंदियां उठ दियां खर नाम ते आवै जो सास्गिरास ते आए मेरा खर हर सोगुर्षिक गुरु मन पावै जिसनों दियाल हुवै मेरा स्वामी तेस गुर्षिक गुरु उपदे सुनावै जान नान के तूड मंगा तेस गुर्षिक की जो आप जप है अब्रा नाम जपावै हुण इस एक और से केड़ा एदा मर्तलव वेगा कि आपां जड़ेया फिर सिख किर्ट नहीं करता ने गुर्म खो इस पौडी दी व्याक्या सलोक दी व्याक्या पाई गुर्दा सहब ने किती मेरी फिर अर्जिक है कि गुर्मत लिटरेचर मैं रोज कह रहे हैं क्योंकि गल म मैं वारवर पता क्यों रिपीट करना भी जेंच मेरे चीव बैठ जाए गुर्मत नूं समझन लई केवल कथा वास्ते नहीं असी ग्रंथ पड़ने मेरी बिंतिया पां सिखी कमान वास्ते ग्रंथ पड़ने हैं होन आश लोक है जड़ा पड़ेया गुर्षात्गुर्का ज कै कि ऴैठ कै तर्म्रणादी शुर्थ करनदा साथ संगत मिच जाया कै गुर्बाणी दे प्रीत सुनननदा अगे है किर्ट वर्त कर तर्म दी ले पर शाधान वर्तननदा गुर्षंका मनू मटाय कै गुर्षिकळड़ी सेव करनदा ए शबद बरते कि गुरु के सिखांदी सारेो सेवा करदा है गुर्शिक पल के उठ कर अमर्थ वेला सरना वंदा गुर के बचन वचार के तरमिशाला दी सुद्ध करंदा साथ संगत विच जाय के गुर बाणी दे प्रीत सुनन्दा शंका मनो मिटाय के गुर सिखां दी सेव करंदा किर्ट विर्ट करतरम दी ले परिशाद आन वरतंदा हुनो थे देखो पाई सब इने कया कली काल पर गास कर गुर चेला चेला गुर संदा इदी व्याख्या कर देती मैं इस तो जरी अगली बिंती आपनों करनी जाना सेख दे लफज तुसी बार मर्यादा जरी लाई होते सब तो पहला शब्दा है सेख कौन है मेरी फिर बिंती है के सेख मर्यादा तुर्की बार्णी नहीं यह लफज मैं बड़ा सक्त कहन लगा इस विच समय उनसार पंत फैसले कर सकता है सथान उनसार फैसले हो सकते है पर गुरु गुरंसाइब दी बानी तो रुकी सर्ब काली ते सर्ब देशी ये ते विचे कोई बंदा तब दीली नहीं कार सकता क्योंकि एक केबल अखर नहीं हुण सेख कौन है अची सलोक पड़ ले है एक मैं आपनों भिंती करांगा के सेख दे अर्थ मैं उस बिदवाननू ना तमस्तकुना जिदी लेखनी दे मुकाबल ना सियासी ता औरते बक्षिदाज ना तर्म दे ता औरते खास करके सरदार कपूर सेख जी आईसी एस उनने सेख बारे क्योंकि ऐसी सिर्व ज़्यादा जिकर करने साची साखी दा ते मैं अक्सर कहना हुना उनना उननू जे पढ़ना है ते उनना दी पिछे जे कताब जड़ी अंग्रेजी वेचे प्राश्रा परशना उप पंजाबी वेचे उगिया तर्जमा हुदा दोवरी ओ कताब निठ के बढ़ी है मेरे मन चे अदब हो गया हो एड़ा भी दुवान सिखा चे उदा मुकाबला कोई मेरी फिर अर्ज कहा हुआ कोई बंदा ऐसा नहीं ये मत सोचो सारे पूरी हो ने रब ने जो कुछ पैदा कीता हुने बाजा पी नाल लाई है एड़ा सोना गुलाब दा फोला एखिड़या एड़ा कंडा नाल ठोक देता हुने ये ओनी लाई है ना एना मिठा संत्रा ते कोडी उते चिलर भेटकार दीती सो तो अड़ेने बधामने किनी गिरीच ताकत है उते लकड भेटकार दीती हुने चंदन एना ठंडा ते सापदी बाजनू लादेती इसक दा मतलबे नी के अउगना पर विर्तो ना एदे विच टोटेल टीच जे काओ भी सारे सब सचे सब ठीक मुकमल केवर पूर्न ब्राम ग्यानी साथ गुरूते प्रमात माग है मेरी फिर बेंती सुनियों मैं जे अर्ज कर लगा उस विच सेख दी परवाशा की है अज मेनू के पुछे दाड़ा परकाश दस्तार बननी मेरा बाना बेके कहे सेख तुरिया जान दा है उज वैसे लोका ने जे मालो कली दस्तार ही बननी होवे ते कहे दे निया जी मत्था टेक दा सेख है मेनू ना दी एक गाल बड़ी चंगी लगी ओक इनने जदु असी लोक सेख दे अर्थ वद्यार थी चिश इस दी जी कहने है सेख अखीर तक सेख जी सख्यार थी शेश यह मैं अर्ज कर चुका स्टूडेंट कि ने एक अर्थ अंदरो गले तो थले नहीं उतर दे स्टूडेंट वद्यार थी शेश चेला खिमा कर देओ एक दुनियावी तोर थी एक मास्टर एक परफेसर ओदा स्टूडेंट ओदा वद्यार थी शेश है पर याद रखेओ सेख गुरु गुरंस है वदा ओवे जिदे विच्चो गुरु बोलदा होंदा है फिर अर सुने हो सेख ओवे जिदे विच्च गुरु है ते जेस दिन सिर्फ बारों बंदा रहे जाए अंदरों गुरु निकल जाए वो दो सिर्फ टांचा रहे जांदा अंदर ताकत कोई नहीं रहेंदी मेरी फिर इस बिन तिनुत्या मैं रेपीट कर रहे हैं गुरु साहिव ने क्या सेख हो जिदे विच्च गुरु चल काम देवे गुरु दिसे जिमें आप एक पाठ कर देऊ गुर सिखा अंदर साथ गुरु बरता है सिखा विच्च साथ गुरु बरत देया गुरु आवरत देया सिख ओवे जिदे विच्च गुरु बरत देते गुरु दी परभाशा आनमतियां दिर देनी गुरू दी प्रबाशा जिन्नी को बाणी पढ़के समझ भई गुरू ओवे जिने विच रब परगट होया है पर मातम जिनू कहलो असी गुरु गुरन सहीव जिनो सत्गुरू दी प्रबाशा पढ़ने है ए सच्चा गुरू नहीं कहला कोशना कहेगा सत्गुरू का अर्थ है सच्चा गुरू पर गुरू गुरन सहीव कहने के नहीं सत्गुर विच आप रख्यों कर परगटाग सुनाया सत्गुरू विच वे गुरू जी वरते है गुरू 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 जी शब्द वरतन के सिर्फ संखेब जी बिंती करांगा साथपुर की जिन जानेया साथगुर तिसका नाउ ये थे का ला सचा गुरु अर्थ नहीं हो रहे साथपुर की जिन जानेया साथगुर तिसका नाउ तिसका संग सिक उदर नान का हर गुन गाउ में उस शबदनो उन्हें संगत करके मेरी फिर बिंती सिद्ध शब्द जी मेरे साथ गुरू विच परमातमा दी बर्ट देने जदो सेक शब्द दी कमाई करदो दे विच गुरू गुरन सब्दा परकाश हो जानदा है एक परकाश बार एक चर्ण बार फिर मेरे अज़ सुने हो एक चर्ण बार ने जशी किन्या साथ गुरू शुरू लाके जाने शब्द बरत ने है कि साथ गुरू विच चर्ण पुआई है कमरा साफ करने है कमरे साफ तो बिना चर्ण नी पुआन दे याद रखे ओ शरीर दे फिर दे बेचे भी मेले आज़ चर्ण पहिंदे जिना दी सफाई हुंदी चर्ण पहिंदे गुरू शाह विचे के बचन कहे नानक नाओं खुदाए का दिल अच्छ है मुखले हो इस तो करने बिर दे आना सुने हो दिल दी सफाई कबीर सहीब ने ता इतोक शबद बरते है जाकी दिल साबत नहीं एते साबत दर्थ मुकमली साबत दर्थ सफाई जाकी दिल साबत नहीं जाकी इस तरही लेंगे जिदे दिल दी सफाई कोई नहीं उन्हों रब किते मिल जाना जाकी दिल साबत नहीं ताको कहा खुदाए मेरी अर्ज है जी गुरू वेच पारब्राम परगटने सिख जड़ा जोड़दा हो दे विच गुरू वर्सदा है एक होर अर्ज है मेरी बिंती है कल मैं परसो शेद पाई मूले दा जिकर कीता सी है ना इमें जेड़े पड़न दा शौक राख दे रहे हैं मैं सिर्फ उनाली बिंती कर रहे हैं को सिखो पाड़े को एनाक खजाना पर है आप है सारी उमर भी पढ़ देरो कदी पारावार नहीं पाया जासकता द देखो आप आयो विसाखी दे ये थे बिंती करके जाया करिए साथ गुरू ऐस साल जोन पाई सभ कहरे ने ऐस ऐस वरे मैं नितनिमनी कर रहे है तुषी किरपा करो अगली विसाखी में आवा मैं साथ बाणिया दा नितनिमनी हो मैं अमर्द शकनली बिंती कर रहे हैं तुष किर्पा करो खोन नहीं मैं शब फिर भी कांगा सत्गुरु अगली वैसाखी तक ऐस तरह सिखी दी दाद देदी जिमें संगत भी दिती हुई है अपना फुर्णा दे बना ये फुर्णे नू पागला गदा हुंदा है जी थाउटी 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 जो सोचोगे होवेगा हजूर सचे पाथशा महाराजी ने सिख ली जड़ी बख्षिश कीती है जड़ी किरपा कीती है सिख विच गुरू वर्त दाख है जड़ी अर्ज है पाई साहब पाई गुर्दास साहब दी ग्यारवी वार उदिया पाउडिया जलूब को कि उदी वे छिक आंदा जिकर है उस वार विच मैंनों याद मैं एक थे बहुत समा पहला कथा कि तीसी मंजी साहब मैं कई विरी शबते बोले हैं सिख ते गुरू दा सबंद किस तरह है पाई साहब ने उदारना दितियाने संसाहरी असी गुरू गुर्द साहब इच तेन शब्द बड़े पढ़ने जी एक ग्यान दूजा त्यान ते तीसरा सिम्रन ए बड़ी बड़ी शब्द है ग्यान त्यान ते सिम्रन सेख ग्यानी की में है सेख त्यानी की में है सेख सिम्रनी की में तिन्ने चीज्यां साथ गुरू ने दितियाने गुर्मखो सब तो पहला पाई साहब इक लिख देया गुर् शेखदा ग्यान इस तरह है जिमें कोयल दे बच्चेदा ग्यान है मेरा ख्याल आप जिनों याद होने कोई बहुत समय पहला है ती कदा किती से शेखदा ग्यान कोयल दे बच्चेदा ग्यान है शेखदा त्यान कच्छू कुमी दा त्यान है सेखदा सिमरन जेड़ा गुरू ने कुझ वरगा देता है इस अरजनों थोड़ा जया मैं बिंती करके खोलना चानना तियान कच्छू कुमी वरगा ग्यान कोयल वरगा तिस सिमरन कुझ वरगा जदो कच्छू कुमी आंडे देंदी ये आपनु पता हुना ओ कदी वी पानी विच आंडे नी देंदी ओ कच्छू कुमी आंडे हमेशा बरेते विच देंदी ये जी रेत विच अगली गल ओ इस तरह आंडे आंडे उपर नी बैठ दी जमें आपंची बैठ दे या जाँ सपनी बैठ दी अगल पता है सपनी जड़ी आंडे आटे बहिंदी कोई लोग के कहन दे ने भी जिनने दिर तक आणडे आटे बैठ दी खांदी कोज ने ते इनने दिना बाद जो पोखनल कलप दी ये ना इनी पुख्खी होंदी जामदे अपने न्याणी खाने शुरू कार देंदी हुण ओ कच्छू कुमी अंडा ब्रेते दे देता आप ओ वापस आगई ओ पानी विचे है फिर ओ कर दी कि उदर बच्चा किमें पैदा खो भेगा क्योंके माँ दी हाजरी ते चाहिए दी है कोई भी तुशी माँ ले लो कोई भी खै पशू खै पंची खै ते जदो माँ अंडे दे कोल नहीं ते बच्चा के में जन्म लेगा ओ दा एक को तरीका है कि कच्छू कुमीनू रब ने एक त्यां दिता है ओ अंडा रेते विच राक के फिर ओ दा त्यांट काना शुरू कर देंदी मैं उस दिन आपनों एक बिंती किती सी खास करके बीबिया ले के गुर्म को यतन करे हो के गुरू द्वारें में जन्म लेगा ओ बच्चे दा त्यांता रदी पही है अंडे च को बिलकुर कोल नहीं कही ओ दे त्यांदी अनर्जी नाल ओ दा जड़ा बच्चा ओ दा ओ आंडे चो दा श्रीर बन लाग पहीं दा त्यांदा ये एक गुरू गुरू गुर्म साहब जीने में कही ओ त्यांदा आंडे दे विच बच्चे दा श्रीर दी बंतर बन गई जितन देन पूरे हो गए ओ दन कच्च्चु कमी आंडे न तयां जोड के आंडा तोड़ दे दी जदो आंडा तोड़ दे एक कोदम कच्च्चु कमी बच्चे को चली जान दी अपने बच्चे नो लेकर पाणी जान जान दी वह वापाई सभ themed thekas रस सात गुरा ने शेखनो ग्यान कच्छो कुमी बरगा देता है आप जी संगत चाहे हो असी शरीर के तोरते गुर्मखो यह मैं दरबार से कोई मैं यह ना ब्राम ग्यान नी नी पर मैं को बेंती करना साथ गुरू साधे नाल अंग सांगे थोड़ा या ब्यास करंदी लोड़ के पहला ता पाहम ना आप जी मान लो एथे बेठे हो नाम जापे आपा सारे पाई सब कीरतन करके गए जदो मी आपाते आसक थावाते जाने ना देख जरूर का यह महरवरी के ना पर उस थाँते बैठ गे अज दे समय नो पाढ़ देना है उस समय चले जाना है जदो साथ गुरू थे आके चर्न पाएने जिमें माच्छी वड़ा सहब गए असी बोड़ पढ़ लिया उत्ते लिख है मित्तर पे आरे नो खाल मुरीद दान दा कहना असी पढ़ ले ते साथ गुरू आये साने इत्तो टिंड लाई सी गुर्म को जे ता इस ता दर्शन करांगे फिर लाल किला गये ते गुर्दुर्या गया ही कोगा ली ता आज महल कोई तो गया जदो उस से रोख दे थले भई ये असी आज चना जी ये असी उस समय चले जाएए के दशमेश पिता जी बिश्राम कर रहा तेंड़ दा सराणा है तेंड सेक चरना वाले पासे लोते या प्यारे पाई दया सिंग प्यारे पाई तरम सिंग ते पाई मान सिंग गुरू गोबिन सिंग मैं फिर के दिन अर्ज करांगा जड़े पकेंदे दे नो नहीं मान दे जी ओ केड़ा बंदा जड़ा त्यांच बुटान नहीं पूज़दा एथे त्या का इससे खुमानी साहब देज़दा ते चेते में जी कुई और बंदा चालदा हुंदा उस वक्त हजूर दे जे चर्ण ने मान लो ओ खून जम्या हुए है ते असी थोड़ा जा अंदर नो टिका के त्यां टिका के उते सिम्रन करना शुरू कर दिये हिस्त्री ते स्पिरिच्वालिटी रुखानियत जदो अंदर एक कोदम बेराग चाएगा टेक जाओ गुर्म को तुसी मेरका आके रोज उस गलनों चेते रिखो उस जांड थल्यों और आफेर रहोना शुरू हो जाएगा फिर गलना लगनी है नहीं है कमली है कमली है कोई नहीं है ऐसा चीजे जे मरंतो बादा सब कुछ फूख के वी अगे नाम जाना है ये ता रोहानियत ते एनी बख शिशे जी होनो त्यान टिकान दीख है ते कच्छू कुम्मी त्यानल गुरू सहब ने सां त्यान देता है कि त्यानवी जीओ त्यानवी चिखाओ आज जेड़ लोग रोला पेंदी कल मेडिटेशन आउनलाइन जालदा है बड़ा बड़ा बपार है गुरू गुरू सहब के ने कि कच्छू कुम्मी वर गातिहान जे में ओ बच्चे तो दूर भी खै पर त्यानल बच्चे नू अनरजी ताक दे रही है तो शरीर के ताउरते पामें दूर भी होंए शब्द करके नंहीं जुडा हुए तो ट्राक ते चड़िया भी गुर्दवारे बइठा होंए क्योंकि त्यान चें ताकत है तू दवतरच बैठा वयार मंदर सहब चला जा तू दवतरच बैठा वयार जूर सहब चला जा तिहान ते जिस दा तिहान रखांगे उन्हें ताकत जरूर देनी वेकि फिर फिर गर सुने हो कामनी दा तिहान आएगा ते कामवाशना पैसे दा तिहान आएगा ते लालच मितर दा तिहान आएगा ते मो वैरी दा तिहान आएगा ते नफरत ते जिदे त्यान विच गुरू नानक साहब आजया उनू की मिलूगा क्योंकि जड़ी ओसकुल दाता हूं मिल दी खे पाईसाभ किने सब तो पहला सिखनू क्योंकि मैं फिर खाल से तक आ रहे हैं आज मैं शुरू कर देना खाल सा सिखनू जड़ा त्यानक है कच्छू कुमी वर्गा दिता उस तो अगली बिंती जी इनू ग्यान जड़ा है ओ ओ कोयल वर्गा दिता कोयल कदी भी अपने आलना दे उदा किते दिने जी कोईल जदो भी आंडे देंदी है वो कामनी दे आंडे विच आपने आंडे देंदी है वो आंडे गिंती नी कटन देंदी कारदी बहीमा नी कामनी दे आंडे बार सर्ग देंदी जिनने आपने वो दी गिंती कटाई जान दी नहीं कामनी दे आढ़ियां वीचि趣 क्योईल दे आढ़िय ने कामनी नुप पहचान कोई ने चल रब नग खेड़ बनाई कामनी में किसे नो पुच्छा थै का दी मदीन कऊन खै ओ करे थैज्य कोई नी मैं कहा है गै मैं कहा पाई गुर्दास साहिब ने कामणी शब्द बरते आखे कामणी मदीन ले ओ बैठ दी खे समे नाल कामणी दे ते कोयल दे आंडेयां दे बच्चे निकल दा टाइम ही को खे और जदो आंडे चो बच्चा निकलिया काँ दा बच्चा कामणी दा बच्चा जम दी काँ काँ कर ला कोयल दा बोल दा नि ओ चुप ओ कामणी दे बच्चे निकलियां दी रीस्वीरी कर दा चुप बइठ है कोयल नू पता है लागी जान दा है के समा हो गया है मेरे बच्चे दा जनम हो गया उन्हों तूप हैं दिवे को अंडे कोल नहीं माँ है ना ओने अंदर तूप हैं दिए ओ गुर्म को नेडे आंके दर्द परी आवाज विच जदो ओ कूक दी खै कोयल इको दम बच्चा पैचान लेंदा है मेरी माँ है इको दम कोयल दी आवाज वेचे कूक वेचे अपने कूक मिलांदा है माँ जदो कूका मार दी है ओ कावणी नो छड़ के कोयल पीछे चला जाना है सत्कुरा ने कैसे सिखा तेनो ग्यान कोयल बरगा देता है पलेया कामनी दे बच्चे आना जम्या हो थे पर बोली कामा वाली ना बोली सची मुची खिमा कर दे हो जदो जड़ा अभियासी है जदो गुरू की अवाज शबद चिकन्ना जपहिंदा है लखा बंदे कामा रोली पाई जान जदो शबद सौनदा है ओ कामा राली नो छड़ के फिक के बोला नो छड़के अपने गुरू पिछे चला जानगा तेरे कुल हो एथो तक जी गुरू गरंसाइब दी बानी दाप आठ हुन दै मैं फिर रिपीट करांगा ओ जिंदगीत बहुत कोई सिख्या जे दौाई राबदी मैं देरियां में इसे देरी नहीं चाहिए दी बहुत कोई सिख्या जे मरं तो पहला है कवरी गुरू गरंसाइब नो जरूर पढ़के जायो एब बक्षिश जरूर लेखिए हुन सानूता ए नहीं पता बानी के डिख है जेरा पांट नहीं कर दा के विरी उसामिदा पता नहीं की पढ़ी जान दे अज प्रावलम ये वे क्योंकि पांट कर दे कुनि असी पिछले दिनी में अर्ज किती सेख कौम ने जिनू बहुत प्यार देता सरदार जसा सिंगालो वालिया माराजा रंजी सिंग तो बद प्यार मिले हो ना सुल्तान ने उलकाउम सरदार जसा सिंगालो वालिया ओदे बारे में सुने आख है पर लिख चैनी एक सीना मसिना चल दिये के ओजित्थे करपान दे कल परसो करांगा बेंती जो खालसा गेउ के लड़दा है जित्थे ओ करपान दा तलवार दा तनीख है गुर्म को ओथे एक शब्दनू अलो वालिया सरदार उन्नी रागां दे गुल्दस तेज बढ़ जानदा सी सुआद आ गया ना फिर याद रखे ओ जित्ताउना दे पैर चुमदियाने जिनने नितनी में कोई नी करना हो केड़ी जित्पाल दा गुरू नू छड़ देंगे कुछ नहीं मिलना हजूर ने होते क्या ग्यान कोईल वर्गा होवे तुम एननी बानी न जोड एनना जोड इस कावा रौली वेच तेनू गुरू की बानी बचा के रखेगी तीसरी मेरी बिंती त्यान कच्छू कुमी वर्गा ज्यान कोईल वर्गा तीसरी बिंती है जी एक होर जी ग्यान दीगाल मैं जो पढ़ रहा सां पैसहब केंदे ने भी जडा हंस दा बच्चा है जा बच्च दा ओधी रिह के वरी कुकडी दा ना शान कार लिएं относीर कोगडी ज़चा केंदे है सारीचूचा केंदे इस हंधी तीसरी हिंदी ज़चा केंदे या न No ओधी रिह कार दा है ओनो बतग दे बच्यानल तुर्या जान दा है। सामने आगया पानी दा नाडा। बतग दे जड़े बच्चे ने ओढ़ी ठेल पहेंडी पानीचे। तुर देतना उधर गयर न कुक्ड़ी दे चूजे भी। पर जदो पानी आया, बतक दे, बच्चे जिडे ने, जा बतक दे, जिडे चुजे ने, उढू पानी पताओ, जमांदुरू तर दे नो तर के निकल गे, ते कुकडी दे चुजे आने की कीताओ, पानी तो डरके वापस आ गए, रूडी हुँ ते फिर, चुंजा मार लाग पे याद रखे हो कई वरी कई खंडी कमाई वाले यां दी रीसां का रवेंदे या पर जदो मसीबत पहेंदे या तर्दे तर्न वाली या बाकी फिर ओई खेखान लाग पहेंदे मैं लफज बड़ा गलत जा बरत गियां पर सलियत है ये ना वो बतक दे बच्चे दा मुकावला इसे करके गुरू सहीब ने उनके वरी सी के लिए आगल क्यों कीती जा किमें होगी याद रुक्यों जिन्दगी बहुत बड़ा सफर है ठोकरां खाखा के पता लगदा केड़ा बंदा की थे है बाबा जी ने क्या हंसा देख तरंदेयां बगगां पे आया चाहो डुब हुवे बगबपडे सिरतल उपर पाऊं ते अगली तोकों ना भी कही ये दोवरी से लोक हों देख बड़ांस की वार विच ते बाबा फरीज जी दा मैं जानने आख बड़ांसा है ता मैं कीता संग जे जाना बगबपड ता जनमना पेड़ी अंग जे जाना बगबपड़ा ता जनमना पेड़ी अंग ये दा मतलब पो लिखा किसे न भी लग स पर जदो सेंकड़े को तो कुँझ गुरूरान साहिब जी ने क्या सेंकड़े को तो कुँझ जदो दाना चुंदिये इकको दम आपने बच्चे नुचेते कर दिये करम कुझ करम मा कर दिये खान दी मा भाईग है बच्चे नुचेते करन दी दे रहे ते जदो चेते कर दी बच्चा मानुचेते कर दाए मान दी अनरजी जडी बच्चे विच चली जान दी इस शिमरंच ताकत है इस सद्गुरू तांसानु समाते देन देन सिखो जे कुझ ते कुझ दा बच्चा चेत गुरुश में ताइं बिंती की ती सेख बड़ी उच्चा रुतव है जी सेख दा मुकावला केड़ा है जो में को टैम नहीं मैं इने लवज एक ते बहुता पां बोली है ओ पाई सभी केंद ने की देवते की देथ जड़े उची उची पदवी ते पहुंचे देवते ने सानू सिम्रन कुझ वर्गा देता पाई सभी जीन तेनी शब्द केह कच्चू आंडा ते आंतर कर परपाक नदी विच आने कुझ रिदे सिम्रन करे ले बच्चा उड़दी असमाने कोईल पाले कामनी मिलदा जय कुटाम से आने अगे पाई सभी ने ज्यान ते आन सिम्रन स और दा यह लवई भर सुने हो ग्यान कोयल वरगा ते आन कच्चू कुमी वरगा ते शिम्रन कुझ वरगा जियान तियान सिम्रन सदा सत कोर से रख निरबाने होने इस तो अगे थोड़ा जया मैं सारे शवद वरते पगतवी संत वी ब्रह ग्न्साद होना सारे अनु क्या कें लगे पगत बहुत चंगा जिरा मुख तो केंदा भाई गुरू संत बड़ा चंगा जिरा नाम सुन दा है साथ बहुत चंगा जिरा कीरतन कर दा है गुर्मख बहुत चंगा जिनने कमाई करके मन जेत लिया माराई दा इस चार बिंतियां सुनियों तांतन पागतिना पगत जना, बड़े सोखे शब्द ने जी, तांतन पागतिना पगत जना, जो हर नामा हर मुख कहते हैं, तांतन पागतिना संत जना, जो हर जस सर्वनी सुनते हैं, तांतन पागतिना साथ जना, हर कीरतन गाय गुणी जन बनते हैं, पगत संत ते साथ आगे न, ता सेठब गुर्दि सिख्या लेके तांतन पाग टिना गुर्म खां जो गुर्द सेठब ले मान जिर्व यह वही पर उठोब आ ने गुर्मको यह सारी पदेज़ियां तो फिर उच्ची गल करने पर दिती सम्दौन वडेप। इता है जो गुर्द चर मुर्द facade care पर नाच देगे पियाना गुर्मको एवे नी कल पी जाए जाना जाए पाग माडे मंदे चंगे एक ए रीच के निमरता चे जदो मारे दी जूरी जबे के असी बड़े पापी असी बड़े पाडे पहडे पाग ने शेक कदी न कहे मंदे पाग हो दे उन्दे ने जदा साथगुर मेरा पूरा ओनों देख जा तेरे सिर्टेखर होता है मेरी अर्ज कहे के सिक शब्द बौड उत्ता है एक मैं आप जिन्हों उदारन होर दे देना पाई साहिब जी ने गुरू अंगद साहिब पाई गुरु दास साहिब जी और गुरु अमर दास महराज उन्ना जीवन काल दोना साथगुरां दी चर्ण शू माननवाला सेख होया है पाई पारू डला पेंडे जी सुल्तानपुर दे नेडे जी ओस लाके देरे नों पताउन है ओना ओस डले नू गुरू अमर दास रतना दी खान कहिंदे सान गुरू अमर दास जी दे वेले बहतर ब्रम ग्ञानि डले पेंडे जी रहे एपने सा रतना दी खान है वे ने क्या बहतर में शब्द बरतर हें अलम ग्यानी कुर्शेख रतना दी खान एत होन्द है कि से कसी पाई पारो यू जुलका पाई पारो तान्गुरु अंस हब्द चर्णा चाया तै सचे पातिशा महराज ब आणि सुनी ते पाई पारू जी ने सत्गुरु गुरुं अंगज साहभ जीनु दिवान तो बाद बिंती करके पुछिया माराज हनस्ता सुनी दाख है ते परमहनस कौन हुं दाख है कि कई बंदे अपने नामनल परमहनस लांदे सत्गुरा ने बड़े प्यारे बचन के कहने लगे पर्महंस दे बारे सुनना है जा पर्महंस बनना है कि ने माराज पहला दस होता सही ओथे फिर हजूर ने क्या हंस है जिड़ा तर सकद है हंस है जिड़ा दोदते पानी नो नखेड सकदा है इस तरही ने जी हंस पानी ते तरदा है दोद ते पानी नो नखेड सकता है ते मोती चोंदा है खडियां ची चोंज नहीं मारदा हंसा हीरा मोती खाना मारेने बानी ची भी क्या मारे जी परम हंस कहने लगे परम हंस ओ वे जिमे हंस दोद ते पानी कार जानदा है बदे ही हो जानदा है देच रहिं दें दे तो वाक हैं ओदी खुराक सुरती धी जीब नाल सिर्फ ओडी शब्द्ध मूति चोनदा है एस से तरह जमें लेहरां भी चाल दियां घोंटे खंस फिर भी ने डोबदा पानी जिन्या मरुझी संसार दियां लेरा आजन परमहंस ओवे जिन्हों दोक सोख वाशना दी कोई लेर दबो ना सके उन्हें सुनिया ते जदो वापस जान लगा हजूर जी ने पोछ लिया कि कितों आया है नाम की ये केंदा पारूं आया होन तुसी ख़डूर सहब देखे बहे के गल करो ना पारूं आया ते ता मतलब सिद्ध है कि नाल वियास निकल दा वियास दे पर ले पास हूं आया क्योंकि सुल्तान पर उर ले पास है वे वियास पार करके अगे गोईदवाल सहब ख़डूर सहब माज़ा शुरू हो जान दा हुण ओ केंदा जी पारूं आया ते पारूं मेरा नाख है फिर सुने ओ पारूं नास की पारूं आया पारूं मेरा नाख है हजूर केंदे ने पारूं पारूं आया ते गोईदवाल वाले नों मिलदा रही एक दिन परमहंस हो के संसार तो पारो जाएंगा गोईंदवाल वाले नो मिलदा रही एदा सबंद में साखी नला मैं ताम बेंती कर लगा पारो पारो हैं गोईंदवाल वाले नो मिलदा रही क्योंके गोईंदवाल गोबिंद पुरी है पटानिक है गोबिंदवाल गुबिंद पुरी समझल लंतीर विपास बनायो गुईंदवाल वाले नो मिलदारी पाई पारो गुरु अमरदास जे चरना चाहे गुर्मखो उन्ज वैसे बौली दा काडवी विसाखी वाले दिन टुटा से जेड़ी गुईंदवाल सही दी बौली विसाखी न टुटी से जेस दिन गुरु नानक सहीब ने सुल्टान पुर तो पहली उदासी शुरू की थी ओधन भी वैसाखी सी पहली वैसाखी नो एक और अर्ज करां ए वैसाखी दा जेड़ा जोड मेला है गुरु कार्च गुरु सहीब तो पहला मी है जी गुरु गोबिंस सिंग तो पहला च चरनाच इने जुड़े इना बिंती किती माराजी किर्पा करो एक साल विच जोड में ले जरूर करो उन कही बंदे दिवाली दा बड़ा खंडन कर दे चलो आपा मैं फिर क्या मैं नेग्टिकोश नहीं बोलना पर एक मेरी बिंती है गुरू सहीब दे हुकम नाम में पड़ो साथ गुरू खोद हुकम नाम में आनू कहिन देया दिपावली नू दर्शना नू आउना हुकम नाम वैसाखी दा शरू कीता दूसरा दिवाली दा शरू कीता फिर मेरी बिंती है जि होनता चलो कंक बड़ी चेती पक्कन लाग पी जिना पता न वैसाखी वेले जे कंक नीजी पाक दी ते दिवाली वेले दुजी फसल नीजी पाक दी एस वैसाखी दे जोड मिले दी अरंबता पाई पारो जी ने की ती गए मारा जिनू बेंती करके गुई दवाल साय हजूर सचे पात्षा दे चरना चंदेशां कर दे की संजी कई व्यावार्तक विद्वाना ने कोडा लिखे परसल चू कोडी ते अंदेशां स्वार होके उना रोज आना अमरत वेले डले पिंड तो उना कोई व्यास होते पोल नहीं सी जिनना मर्जी खड़ आया उना चीर के निकल जाना जी उनू पानी नू एक दिन बहुत पानी चड़ेया ओदे कनारे तेक सुब्वेदार क्या जान्दा जिदा ना अल्ला यार सी ओपनी लामलश कर लाके बिठा इस करके के पानी दर्यादा उत्रेगा ते फिर जावांगा पार करांगा पाही पारों ने कोडी न माराई दे चरना जी वापस आया उस अल्ला यार ने पुछे तेनों पानी तो डर नी लगा तो द्रयादा पार करके चीर के निकल गया वापस भी आ गया ओके दे मेरा मुर्शिद पावसागर तो पार करांदा है ब्यास की है उन्हां परे क्या जानदा है जिदो बानी पार दे सान कोड़ी पिछे पंची ओड़ दे हुं दे सान कि ना कुप वित्तर उच्चा जीवनों पेगा पाई पारो ने क्या गुरू से पावसागर नों पार करांदे गुर्म को इन्नी सेवा कीती जदो पाई ओ बंदा केंदा मैं भी पार सोग सकना अपनी कोड़ी पिट पि चरना ते डिख पिया माराज जीनु केंदा मैं वापस नी जाना मेंनु सिखी बख्षो मारा जगास के केंदे ने पाई पारो पार्स खहे एदी शो करके तू कंचन बानगे आंखें किन्दा कुछ समा लगा संगत करते हैं जी तू पार्स ने कंचन बना दिता है जड़िया बाई मंजिया तान गुरु अमरदास ने दिती हैं एक मंजी अला यारनों मी दिती सी आप जी गिंती करें एक मंजी पाई अला यारनों मी दिती समा है पाई पारो इने के जुड़ गये मैं आपनो बिंती सिर्फे कर रहे हैं सिखी किन्नी को महान कहें माराज गुरु पारो जुलका परमहंस पूरे सत्गुर किरपातारी समरात गुरु ने मेर किती हजूर ने क्या पाई पारो जी जी सत्गुरु उना दे चिलाने तो पहला सड़ा चिल्त करदे जेस अवस्था ते तुसी विचर दे पहो असी चानने हां कि तो अनू अपनी गुर्गदी दे दिए तो अनू गुर्याई दे दिए परी संगच पाई पारो जी ओठके खड़े हो गए हाथ जो ओड़ ले गाल चे पला पाया के नहीं ना ना जुम बंदा डर जानदा है उच्ची उची तरह तरह करके संगत वेखन लागपी तरह तरह करके बेनती किती सचे पाधशाह मैंनू गुर्याई नहीं चाहिए दी मेरी अंस वेख शिख दी दाद देओ मैरे करक गुर शिख की बक्षिओ मैंनू सेख बना लो है मैं बेनती करानगा गुर्म को सेख किन ना कुछ चाह जी मैनू सेख बना लो मैनू गुर्याई नहीं चाहए दी कभी संतोक सिंग निलिखे है महराज बर्म सियानप महानूप बड़ा सियान एे गों गुर्याई करो उधार लोग सुमधाई तुशे इस्थे बराजमाउड लोकाँ दा मानवता दा उदार करो अग्यकने कर जोरे पारो पगपरेो त्राय त्राय कर बचन उचरेो प्रभ जी गुर सिख्खी मुझे पावे गुरे आई सत्गुरें सोहावे सचे पहत्षा मेनू गुर सिख्खी देओ गुरे आई सत्गुरु जी तुसी शोब देओ मेनू सिख्ख बनालो अगला बचन मुझे पर किरपा द्रिष्ट को तर ये गुर सिख्खी पदबक्षन करिये मेर ते मेर करो मेनू गुर सिख्खी देओ माहराज जिन मुस्कराप है कहने लगे जहा तेनू पुष्टां दे सिखी देते पुष्टां समझे गहने जी कई पीडियां दे सिखी देनू गुर्म खो एई पाई पारो पेंड चला गया यहने चलाना की तापने पेंड हजूर ने अपने बेटे नूपेच्या कि मेरा बहुत प्यारा से एसे पाई पारो दे कारविच गुरु अर्गुबिंद सह महराज जी दी बरात गई जेडे माता दमोदरी जीदा व्या होया पाई नरेन दास ना पाई पारो दी यही परवार ढले तो उठके लहोर गया इस परवार विचे उस परवार विचे गुर्म खोया पाई सुगा कहीं याने सोबती लिखे उस परवार विचे वया पाई सुगा सोबती उसे परवार उस दी कारवाली सी माई देया ली माता देया ली उस दी कोख विचो ने जन्म लेया जिरा पंज्या प्यारें जो पहला प्यारा बने आख है प्यारे पाई दया सिंग जी मैं फिर बिंती करांगा सिखी एवे नहीं भी प्यारें पाई दया सिंग जी सच एवे के पाई पारो जी दी अंस बंस विचो ने उस खांदान विचो उस तो अगेज लिया पाज गल कर लगे हैं तन गुरु गोविंसिंग माराज उन्हाने सिख शब्द वी वरतिया उन्हाने सिंग दी पद्वी भक्षी सिंग दरते शेर उन्हें याद रखे हो शेर दे बड़े वड़े घुनने एक दिन ओधन आपा सैक्रामेंटों कथा कर रहा है साना क्योंकि शब्द बड़ा लंबेरा सी कई दिना दी कथा उधी पर एक शब्द आया जी सेंग बिलाई होए गयो त्रिन मेर्द कीता जिड़ा शब्द आपा पाड़ रहा है साना पिंगल परबत हाँ पंग पिंगल पार परे खल चत्रब कीता अंदुले तरे पवन शूजिया गुर पेट पुनीता मैं मासादू संकी सुनों मेरे मीता मैल खोई कोट आगारे निर्मल पै चीता ऐसी पगत गुविंद की कीट हस्ती जीता जो जो की नो आपनों तिस आप है दान दिता सिंग बिलाई होए गय उत्रिन मेर्द खीता स्रम करते दमाड को ते गनीत नीता कमन बढ़ाई कैसकूं बे अंतु गनीता कार किरपा मोहे नाम देओ नानकदार सरीता जदो ये अर्थ पड़े ना जी मुथे कीते सन अर्थे फिर मिचर रपीट कर देना ये तार्थ हो गया भी सिंग बिलाई होए त्रिन मेर्द खीता जीड़ा शेर है आम टीका कर एई अर्थ कर देया जी जीड़ा शेर हो बिल्ली हो गया हां जी सेंग बिलाई होए गयो फिर मेरी बिंती खे त्रिन मेर्द कीता तिन दर्थे तिनका ते मेर्थे पहाड तिनका पहाड बन गया शेर बिल्ली बन गया गाल से उठा है भी कीट स्ती जीता किडी ने आती जेत लिया ओर त्रिन दर्थ गुरू दी बक्षिस है सिंग बिलाई होए गयो इनुझे होए गयो पुलिंग है जेडी बिल्ली सी ओशेर बन गई त्रेन भी एर्द कीता जे अर्थ टुकामांगे एक पास ऐसी करांगे भी शेर बिल्ली बन गया फिर कहांगे तिनका पहाड बन गया खत्म करके शेर दी तरह निडार बना देता इस संगत ताकत है जी एक होया वजीदा आप जिने सुनिया होना है जिदे दो हड़े परे जान दे या भी ए वैसे वोदा नहीं है गा इकना दे कर पोत्र पुता कर पोत्रे मैं जोड़या किसे मैं जिननी को दी रचना पड़ी उदे चहाई नहीं उदे दोड़े बड़े कमाल देने वैसे है भी कमाल वो केंदा वैगरू तेरे नल गल्लां करके शिदियां गल्लां करदा केंदा रभा तेनू केड़ा कहे भी इस तरह ना करिया कर समर्पते केंदा जिड़ा मूर्ख जेस बंदेन बोलन दी अकल्यों ने नर पे यद ते रह राबदा ना जिड़ा विचारा सारी जिंदगी पड़ पड़ के कताबान मत्य मारदा मूर्ख दे भुए खोलदा पे हैग ना जी लीडरां दा ही आले ना पड़े लिखे बंदेज ना 25-25 साल गाले ने वो आन पड़ा नू सुलूटा वार दे भैन है राबदी खेड़े ना किना मूर्ख नू असवारी हाथी कोड़ें पंड़त पैर पे आदे पाटे जोड़ें मूर्ख नू हाथी कोड़े ने विदवान विचारे नू सैंस साफिया भी रोटी के में चलेगी तुझे अरान वोगे पाईस है पाईस संतोग सिंग ठीक है अज दुनिया बहुत कुछ कहीं दीए मैंनू पता उस गरंथ हैं कुछ पर मैं गुरू गन से वदी यूरीच कह रहे हैं जिनने से खविदवान आज तक अद्यूनिक ने जिनने गोरे विसन एतो तक मेकालब वरगे बंदे निमती आस लेख दे हैं संतोग शिंग नो नूर नहीं कीता क्योंकि उद्धू पहला इड़ाते आसी कोई दी उनने दी हालत जब दोना दा चलाना किता उनना दी लाइबरेरी चे कबेते मिले आसी उनना दी निजी जीवन दा गरीबी दे दिना सा दी चुट्यो है परकरम खोई है या उशरम उस विच ओ लिख देने के दवार पे करजदार ठड़े मुख देतगार बिना रोजगार रोजगार खाईयत खें गुर्म को आप थोड़ा जर्था बलते आंदे आँगे न जी फिर सुनियो दवार पे करजदार लेख रहे हमा ते आस ते बुवे ते जिनना तो करज़ा लेना वो बुवे अगे खलूता है समझे के दवार पे करजदार ठड़े खलूते ने मुख देतगार पैसे कोई नहीं गाणा कड़ देती या पढ़ना दिया दवार पे करजदार मुख ठड़े मुख देतगार अगला बिना रोजगार रोजगार खायत है अरह समझे जी बिना रोजगार रोजगार कठा हो गया ना रोजी बिना रोजगार रोजगार खायत है पहले रोजगार दा अरते अमदन दा सादन रोजी ते दुज्या रोजगार गार दा अरते गाडा केंदा वाओ वह गरू बिना रोटी तो रोज गाड़ां खान आप आऊ रोटी ता खान नो ने मिल दी हो केंदा मूर्ख नो असवारी खाथी कोड़ेयां पंड़त पैर प्यादे पाटे जोड़ेयां करन सुग्ड मजूरी मूर्ख दे जाय कार वजिद्या काउन कैसा है वनु एंज नीता एंज कार अगली गालों ने केंदा गवाँ देनदा काम लीदा कुतियां गावचारी साराद ने का के चोंदी कुता गड़ी जो बईठा बंदेनू दनियां बखान दाबे जिना रखे ने मेनों बख्शे दो जे के औक दोन भीद कुतियां बारे मारा बोल गया क्योंकि वो विचारा नियाने मान दे को नहीं दो तो ताम मन लान ना के बई जा ओ बई जाएगा नियानन को वह उन्हें थुड़ा बेना है जी वो केंदा गववां देन्दा का मलीदा कुतेयां मलीदा समझ गया ने जी मलाईयां जी आगदेयां दीखो के देन्दा सुतेयां चों कुंडी है पानी थाल सार बसार वजीद्या कौन का सहीब नो एंज नहीं था एंज कार मैं ताँ थोड़ी जी उदा आरन लेई एसी बड़ा तकड़ा जरनेल जी वजीद्दा एने कार ली संगत कान पाटे ना थाँ दी साधु आँ दी साधु चलो शवद की वरता पसमला आँ दी एना प्रबावत होया जी ए छाड के ना फोजी पुना ते ए चाल के होना था चेला बन गया पिंडे ते स्वा माल ली जेड़ा देरा सी होना देरे जी पैसे बड़े सा असली होते पैसा होते बहुत सी ओ थे डाका पाए गया वो सब कोजी लुटके लए गया जदो पुर्स तबतीश करनाई थे एकने पशान लिया भी आज एड़ा मुंद्रा भाई भाई ठै मिटी लिबड़ा थे विजीदा लागता है जदो बोले अब आज पशान लही उन्हें क्या तुझी विजीदा है ओ केंदा हाँ ओ केंदा तेनू की हो गया तेरा ना सुनके ताँ डाकू अलाका चाड़ जान दे सां तेरा ना सुनके दुनिया काम दी सी उन्हें दो सत्रा कवता दी हैं केंदा है केंदा है खोते पूत अफगान के देते दसता मोड खोते पूत अफगान के देते दसते मोड ओट गई रगुनात की सकेनत इनका तोड के अंदा जिदन दा कानपाटिया ना आया जो मैं भी लुटिया गया हूँ याद रखे हो एई खालती हिंदुस्तान गुलाम ता हुए गुरू गोबिन सिंगा है उनने सब तो पहला अपना जड़ासी में करन की आया याद रखे हो पंत गुरू नानक सहीव ने शुरू कीता है मेरी फिर दोहाई है क्योंकि जड़े अमरत नहीं शायव दे सेखा मेरी खाथ जोड़के बेंती है खालसा जी खालसा गुरू नानक सहीव दा साजिया हुए विद्वान केंदे है जेड़ी फौलादी खंडा जेड़े लोए दे खंडे नल अमर संचार गुरू गोबें सहीव ने कीता उस खंडे दा फौलाद ओ लोए गुरू नानक सहीव ने तियार कीता सी केंदे है जेड़े खालसे दे रूप जे फल लगा बैसा की नूँ उस फल दा बीज बीजन वाले गुरू नानक सहीव ने बाकी नौ पाथिया नू उनू पाले आखे हजूर गुरू गोबिन सिंग जेड़े सब तो पहला दस्या मैं का दे लिया आया मैं पंचर मिन लेला मैं दे का दे लिया आया मैं क्योंकि स्वेड़े तुह कमाते जाना मैं उस साब न रहांगा बी का दे लिया आया उनना ने फुरमाया हम एक आज जगत मो आए तर्म खेत गुर्देव पठाए जहां तहां तुम तर्म चलायो कुबद करंते लोक हटायो महराज केंदे ने मैं आया यही काज तराहम जनमंग समझ लेव सादूसा मैंनमंग तर्म चलामन संत उबारन दुष्ट सबर को मूल उपारन बचितर नाट की जद्वसी एपढ़ने हमाराज सचे पादिशा एब बचन केंदे या आज शब्द जियूंतियों प्रभ हमको सम जायो इम कहके ए लोग पटायो की पटायो अकाल पुर्खवाच ओथे महाराज लिखे अकाल पुर्खवाच मैं अपना सुत्तोह निवाज्या मैं तेनों अपना पुत्तर बना के पेजह लगाऊं मैं अपना सुत्तोह निवाज्या पंत पर्चुर करबे को छाजा जहां त दूबडी निर्मांटा के लिए मिलेगी ठाट पहो मैं जोर कर पंथ बचन कहा सिर नाये सिर चुका के क्या पंथ चला तब जगत में जब तुम करो सहाए पंथ चलेगा गुरु नानक सहीवदा पंथ दुनिया जपर गट होवेगा मेरी कमाई नाल नहीं होना तेरी बक्ष च सिखो के पंथ चलेगा सहता ओ करेगा सहता करनवाले नू पुल्यो ना पंथ चला जगत तब जगत में जब तुम करो सहाए समाया जिड़ा मारे ने खालसा साजिया वैसा खीदा दिन आ गया आप सब नूपच्चा विद्वान सारे दस देया असी हजार दे क्रीब अकाठ स तन गुरु घोबिन सिंग जी ने अपनी करपान नंगी लें दी उस तो पहला देवीदा जिकर भी होंदा चलो जी पर साधना जड़ी वो कुछ होरी रूप सी आज महाराज ने क्या कोई है सिक का बेटा जो सीज करे बेटा दुजी वार फिर अवाई दिती अतिहास केंदा तीजी अवाज दिती उन जड़े होन मेनू बड़ी राणगियों दी ये जड़े केंदा महाराज ने पांज पेयारे चोनले गुर्म को चुन वीते सिर पेडिका प आती के आजना कपड़े कुपड़े पाली स्वेरे तुन बना देने इस तरही है ना इस तरही है ना आप चुबी और आती कपड़े सारी पागे हों देया जिनी परची निकलनों पता होंदा है याद रखे हो ओत चुनना शवजदो मैं कहना पांज प्यारे चुने और गु के सरदार कपूर सेंगल केंदें बेसंग भी बकरे वड़े के सिखांदे सेर लाए इस तरही आती है आसविच कई गल्ला वह मैंनों गालों नहीं बड़ी चंगी लगी और कोई ताके ने समरे कीता है साब कोई ओके ने याभी जेड़ा काम गुरू ने तंबूच कीता तु जेड़ा उनने बार कीता बार कीता तो एमे उनु पाड़ी जांदे सानु इनु पता है भी गुरू गोबिन सेंग नंगी करपान लेके आए सेख नु क्या सीज देओ ती जी वाए ते पाई दया सिंग जी खड़े पाई दया सिंग कहांगा खड़े हो गया सचे पाधिशा तेरा है मेरा कुछ नहीं एस सीज तेरा त्वाड़ी पेटा है अतिहास के इंदा करपान चलन दी आवाज सुनाई देती ते बार खोन नल पी जी करपान लेके आए प्यारे हो पाँजे बकरी चिटका है उन्दे बंदे नों पता ही खाल की ते सट नहीं मेरी खाथ जोड़ के बिंति एक गुरु दी करनी दे शाकनी करी दा फिर साधे सामने सैंस आ जानी ये वे गुरू महाराज ने पाई दया सिंग उना नों फिर साथ गुरु गुरु गोबिन सिंग जे ने आपना पूरा तेज परताप इस गाल नों फिर सुने हो गुरु गोबिन सिंग ने महा फानिया ती प्रंप्रा तोरंदी जन्ने शक्ती सी। साड़ी सारी गुरु गोविन सेंगे अजयोदु कपा देती। जो कठा सीना माराज गुरु गोविन सिंगॉंख जी ने खंडा बाठा दैर सेरी नियुद करांगा요 रोज़ते aten सर्ब लोदा लिया बाटा सर्ब दोला लिया पाणी खोदाने जयाल सात गुराने शातों प्ता से भाय गरमको प्ता मुखा। 50 Patch 35 पता प्यारिजय नहीं हैप मेरी फेरर गर्सलिस का रहे हैं जही है जो बाद citizenship मारे पंजाच लगे कि ते ओ ओ जड़ी गाले मेरी फेर अर जगाए की होया उसे वेले की में होया की पंजाने जदो सत गुरु जी ने अम्रदी दाद देती चलुए क्या जंदा अभी मारा इने छटे मारे पर गुर्म को छगाया भी है ना कले छटे मार के लिए खड़े ने क चिकाया पंजादे नित्राच पंजादे सीष्च अमरदी चिकाके न छेमे जिनने शक्या गुरु गुविन सिंग सान छेमा कोंड़ी जिनने शक्या वै गुरु जी नू फिर समझेओ उन कही यह भी कहने दिया जी मैं नानी लेना चलो नहीं जी ए नहीं हो सकता जी पाई लेना जी मत्था टेक दे रहे साथ साल ओ मत्थाट टेक दे रहे तो आप साद्गुर बीरासंच भैग है बीरासंच भैठके करें या पंज्यो प्यारे में नो अमरदी दादि ठीक है कब ता वाले ने बहुत कुछ गया में करी क्या सी क्यों região क्या जि क्यों आ क्या सोकी दियोगे हाना कथा चुछ भी सुनाने असारे सी मेहता सीज दिता मारे ने क्या मैं सरबन से दे दियांगा ओ गुर्मको उस वक्त केड़ी खेडवापरी होईगी जदो गुरू गोपिन सिंग जी ने क्या होएगा मेनू पंजो अम्रत देओ उना ने आर्गुमेंट करना भी थानू की देएगा ओना दे नेतरा चुछ नीर निकले होएगा ते क्या होएगा ऐसी लाल तुछ भीन कौन करे है गरीब निवाज गुसईया मेरा मत चतरतर है जाकी छोत जगत को लाग गए तांपर तुहीं टर है नीचे उच कर है मेरा गोबिन काहूं देना डर है क्य नों अमर देओ क्यों ए मेरी बेंती त्यानल सुनियों वैसाखी नू गुरु गोबिन सिंग जी ने ओ दाद दे दिती जड़ा कोई पगंबर आपनी उमत नों ने दे सकिया इसनू फिर त्यानल केड़ी दाथ एक तांसर्व यहां पर कर देते पांज प्यारे जे गुरु स अब चरन पॉल देने ने गुरु गोबिन सिंग कले ने वै गुरु शिरीर के तोरते कह रहे हैं और जी गुरु शब्द है गुरु ता शिरीर तो 1708 तो बाद केड़े गुरु गोबिन सिंग के तोर गए हो है पार उस वक्त जड़ी एक थांते खेड़ वाँ पर दी सी उन कि मैं आज तक गुरु वक्रा आज मैं खाल से नू गुरु ते जदो मैं अमरे शकन लगां खाल सा जी मैं चेला बन लगां मां वैरे सुने हूं खाल सा गुरु गुरु खाल सा करूं मैं अब खाल सा गुरु खाल सा गुरु बन गया गुरु खाल सा बन लगए जैसे गुर ना बोली जो पजंदे रस्ते ने अमरत विदी विदाने आतमान उपर मातमात कली जान दे ले गुरू गोबिन सिंग जी ने दाद देती खालसा गुरू गुरू खालसा करू मैं अब जैसे गुर्नानक जी अंगद को कीनियो संक ना करी जाए साब दान खोए दी जाए अब अमरत शकाओ जैसे तुम लेने काल हुआझ कि काल असकेत हैं सुनाई के जाए काल असकेत दर थे जिन्हें हाथा करपान पखडिए काल हुआझ कि काल असकेत हैं अकाल प्रव दीर की किर्पाल yu हाकम हमें देनी हो मैंनो वै गुरुजी नो हुकम देता है करो पूरा गुर्मको 6 में गुरु गोबिन सिंगaiser ने अमर उचा किया सरदार कपूर सिंग दे लख देया क्योंकि मैं किसे दी ख्याल देना लग अमाणे हैं नहीं लुकाना चांदा जजवदर समझ गया ने जी मैं तेरे ची मिल गया हाँ मैं तेरा वक्रा हाकम नगी तेही कारन जदो खालसा साजिया आए नहीं क्या गोबिन सिंग जी का खालसा ते गोबिन सिंग जी की फते कहने लगे मैं तेरे नल खालसा बन गया और वै गुरू जी का खालसा वे गुरु जी की पते हैं खालसा वे गुरु जी का है सत गुरु के प्यारे हो दुख नल कहना पर इंदाखून खालसा शब्द भी एक जात बरादरी बनके रह गया इस तरही तरह पर मैं गाल नहीं करनी क्योंकि चिंगा ने अगमचा दिया ने खालसा काउंड है जित्याप आप पिछो चले आया पहली गाल याद रखो खालसा खुद गुरु गोबिंद सिंग है मैं अज गाल कर रहा है सम एक सेथ सेंट पाल नो केड़े किसे पुछा किन्ने होए या असाइया दी किन्ती किन्नी है उन्हें आसके क्या एक कुई हो यासी बस उड़ी चाड़ गया खालसा शब्द कहना सब्ख है प्यारे हो सब तो पहला याद रख्यो गुरु गोबिंद सिंग सहब आप खालसा ने मैं तो आला लवज क्या गुरु खालसा खालसा गुरु rene कहांगे क्या गुरु घुरँ गजहां गुरु गन सभ्द किन्हें गुरु चेला चेला गुरु कहा गुरु गरु गुरु गजहांगे हजूर सचे पाधिशार ने अम्रदी दाद देके फिर जेड़ी पहली गलकई होने थे बिंतिये मर्यादा थे सी पांजिक कार देते एक योना आपा चली चलांगे न पांजिक कार देते इवी कल नू अर्ज करांगा माराजी ने गल की खालसा आ तेरा विदी विदानियों खालसे विदी विदान्च की सी जागत जोत जपै निस बासुर अज मैं पढ़ जाना अर्था पाकाल नूँगे कार लांगे जगदी कोई जोत परमात्वानु जपे जागत जोत जपे निस बासुर एक बिना मन नैक नाने एक तो बिना किसे दूजे नू मान चना ले आवे पूर्न प्रेम परतीत सजाए ब्रत गोर मड़ी मठ पूलना मनने तीर्त दान दयात बसंजम एक बिनाने एक पच्छाने फिर खालसा जी बनेगा खालसा पूर्न जोत जगए कट मैं तब खालस ताहें ने खालस जाने एस सत्गुरा ने खालसा बनाया अगे साड़े फिर रैत नामेने ब्रत बनाया